नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी अपनी Dr. Archna Jain लेके आ गई हूँ फिर से आपके लिए कुछ नया और खास। आज हम बात करेंगे मकर संक्रांति के बारे में। जैसे कि हम सब जानते हैं कि मकर संक्रांति आता है 14 जनवरी को। क्या करते हैं इस दिन खास और क्यों मनाया जाता है ये? हमारे हिंदू के हिसाब से हमारे नए साल की होती है शुरुआत। फसल कटती है और मनाया जाता है पंजाब में एक त्योहार का माहौल। इस दिन हम बात करें तो जैसे लोग बोलते हैं कि साया बंद रहता है तो साया खुल जाता है लोहड़ी के अगले दिन, मकर संक्रांति वाले दिन। शुभ कार्य शुरू हो जाते हैं, शादियों की शहनाइयां बजने लग जाती हैं और सबके घर में खुशियां बरसने लग जाती हैं। इस दिन क्या करना चाहिए हम लोगों को, अपने बड़े बुजुर्गों को अपने घर में कुछ ना कुछ उनको दान देना चाहिए। दान से मतलब है वो कुछ ना कुछ त्योहार में गिफ्ट देना चाहिए उनको। कुछ लोग तिल के लड्डू देते हैं, कुछ लोग वस्त्र देते हैं और मंदिर में दान भी होता है। अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, बहुत खास उपाय है, अगर आप करें तो आपकी जिंदगी में ये खुशहाली भी आ सकती है। जिन लोगों की शादियों में आ रही है रुकावट, वो क्या करें, ले लें अपनी अपनी कुंडली, एक लड़का लड़की कुंडली ले लीजिए। कुंडली के अंदर से दोनों कुंडलियों को मिलाकर बांध कर रख दीजिए शिव पार्वती जी के चरणों में और प्रार्थना कीजिए कि ये शादी आपकी संपूर्ण हो जाए। जिन लोगों की रुकावटें हैं वो दूर हो जाएंगी। घर में हो रही है मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े और नहीं बनती आपस में, तो क्या करें, रखे दो मोर के पंख अपने बिस्तर के पास और देखिए चमत्कार। कोई काम आपका रुक रहा है, नहीं हो रहा है, कोई भी परेशानी आ रही है या आपका परिवार बढ़ नहीं पा रहा, किसी तरह से कोई परेशानी है, तो 11 मोर के पंख रखिए अपने बिस्तर के पास और देखिए कमाल। आप सबको अगर फिर भी और किसी चीज, अ, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो दी-, नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें और अपॉइंटमेंट फिक्स करने के लिए दी-, नीचे दिए हुए नंबरों पे कॉल करें। मिलती हूँ मैं आपको फिर से आपके अपनी Dr. Archna Jain. रहिए नई वीडियोस के साथ।